दोस्तों एक टॉपिक ऐसा है जिसके उपर लोग हमेशा गुगल पर या फिर यूट्यूब पर सर्च करते हैं वोई चीज ओनलाइन टाइपिंग जॉब्स लोगों को चाहिए कि वो घर बैठे बैठे सिर्फ ओनलाइन टाइपिंग का काम करके पैसे कैसे कमाई तो आज इस वीडियो में मैं आप से भी को 4 AC Genuine Jobs बताऊँगा जहां पर आप घर बैठे बैठे सिर्फ टाइपिंग का काम करके पैसे कमा सकते हो और सिर्फ मैं आपको बताऊँगा ही नहीं मैंने ये सारे काम खुद किये हुए हैं तो मैं आप से भी को verify करके एकदम सठीक तरीके से और मैं आपको proof के साथ दिखाऊँगा कि आप यहां से पैसे कैसे कमा सकते हो I hope आप इस वीडियो को शिरू से लेकर अन तक जरूर देखेंगे नमस्कार दोस्तों मैं आविनप स्वागत करता हूँ आप से भी को हमारे चैनल चलो सीखो में आईए जानते हैं अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप से भी को एक छोटी सी जानकारी देना चाहता हूँ कि अगर आपको कोई भी online typing job चाहिए तो सबसे पहले आप Google पे सर्च करना बंद कर दीजिए जब भी आप Google पे online typing job सर्च करते हो तो ज्यादा तर टाइम यह होता है कि आप से उल्टा पैसे ले लिये जाते हैं आपको यहाँ पे कोई भी काम नहीं मिलता है क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी fraud वाली websites होती हैं मैं आपको जो चार jobs बताऊंगा यह एकदम genuine है और आपको यह jobs कहां मिलेंगी यह भी मैं आप से भी को बताने वाला हूँ तो देखिए सबसे पहली जो job है वो है translation job translation का मतलब यह है कि आपको एक document दिया जाएगा वो एक language में होगा आपको उस document को किसी दूसरी language में translate करना है जैसे आप देख सकते हो हमें client ने English का document दिया था और उन्होंने कहा था कि उनको यह document ओडिया में चाहिए तो हमने उसे audio में convert करके दे दिया उसी तरीके से यह भी document आप देख सकते हो यह पूरा जो document है यह Hindi language में है client ने हमें यह कहा था कि आप इस Hindi document को English में translate कर दीजे तो ऐसे ही आपको काम मिलता है अब यह काम आपको कहां पे मिलेगा देखिए सबसे अच्छी जो website है वो है freelancer.com वहाँ पे आप जा सकते हो या फिर आप fiber.com की website में भी जा सकते हो या फिर आप upwork.com की website में भी जा सकते हो बट मैं आप से भी को recommend करूँगा सबसे पहले freelancer.com विकाज यह एक ऐसी website है जहां पर आपको clients बहुत ज्यादा मिलते हैं जैसे आप देख सकते हो freelancer पे हमारा एक client है जो regularly हमें काम देते आ रहे हैं वो भी 2-3 साल से अब आपको भी freelancer पे ऐसे बहुत सारे clients मिल जाएंगे अब translation से आप कितने पैसे कमा सकते हो देखिए अगर आप एक page का translation कर रहे हो या फिर 1000 word का translation कर रहे हो तो 500 से 700 रुपे आप कमा सकते हो minimum per word आपको 50 पैसे मिल जाते हैं अब दूसरी job है transcription job transcription job का मतलब यह है कि आपको एक audio file मिलेगी आपको वो audio file सुननी है और फिर आपको लिखना है जो जो चीज़े वहाँ पे कही गई है बहुत बार दो लोगों के page conversation होता है या फिर call recording होती है आपको कहा जाएगा कि call recording में जो जो चीज़ें कही गई है आपको बस वो document में लिखना है आप वो लिख सकते हो speaker 1 करके speaker 2 करके इसे आप लिख सकते हो अब transcription के लिए भी बहुत सारी website से लेकिन बहुत सारे लोग जाते है go transcript.com की website में अब यहाँ पर होता क्या है कि अगर किसी को transcription करवाना है तो उनको payment करनी पड़ती है वो कितनी payment होती है per minute 0.84 डॉलर यानि कि लगबग 70 रुपे के आसपास अगर कोई freelancer यहाँ पर आकर काम करना चाता है तो उनको यहाँ पर per minute payment होती है 0.6 डॉलर यानि कि लगबग 50 रुपे के आसपास यानि कि अगर आप एक मिनिट की audio file को सुनोगे और अगर आप लिखोगे तो आपको 50 रुपे मिल जाते है अब इसके लिए आपको क्या करना है इस website के नीचे एकदम आपको आना है और for transcriptionist पर आपको क्लिक करना है work पर आपको क्लिक करना है language आपको select कर देना है और वहाँ पर join as transcriber पर आपको क्लिक करना है अगर आप जा रहे हो fiverr.com या फिर अगर आप जा रहे हो upward.com में तो वहाँ पर आपको बहुत सारे clients मिल जाएंगे जिने transcription की जर्वत होती है और वहाँ पर आपको payment भी अच्छी मिलती है तो वहाँ पर जाकर आप apply कर सकते हो अब तिसरी job है caption writer, caption writer का मतलब क्या है देखिए इस video के नीचे जो text आ रहा होगा उसे ही caption कहा जाता है यानि कि basically आपको एक video file दी जाएगी, video में जो जो चीज़ें कहीं गई है आपको नीचे बस text में लिखना है उसे ही caption writer या फिर subtitler कहा जाता है, यानि कि subtitling writing आप करते हो तो basically subtitling के लिए payment कितनी होती है, per minute आप 100 रुपे चार्ज कर सकते हो, 100 रुपे में आप काम कर सकते हो अब यह job भी आपको easily freelancer.com की website पे मिल जाएगी, freelancer पे आप कैसे काम कर सकते हो, कैसे account बना सकते हो, आपको अपना पहला client कैसे मिलेगा, आपको पैसे कैसे मिलते हैं इस सब के उपर मैंने एक dedicated video बनाई है, जिसका link मैं नीशे description पे दे दूँगा, आप वो ज़रूर चेक करना अब आखरी job है, PDF to word converter, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि आपको एक PDF document दिया जाएगा, अब उस document में जो जो चीजे लिखी गई है, आपको उसे बस word document में लिखना है, एकड़म सेम copy कर देना है, अब आप बोलोगी इसके लिए पैसे कौन देता है, PDF to word तो कोई भी convert कर सकता है, लेगिन ऐसा नहीं होता है, बहुत बार PDF इस तरीके से लिखा जाता है, कि वहाँ पर आप easily convert नहीं कर सकते हो, आपको type करना बढ़ेगा, अगर आपको भरुसा नहीं हो रहा है, तो आप खुदी देख लीजिए, फाइबर पे बहुत सारे freelancers ऐसे हैं, जो चार करोगे, आपको 10 रुपे मिल जाते हैं, यानि कि 50 पेश के लिए 500 रुपे मिल जाएंगे, आप किसी भी PDF डॉक्यमेंट को online convert कर सकते हो, online बहुत सारे tools आपको मिल जाएंगे, लेकिन अगर वहाँ पर image file होगी, तो उसको convert करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, और आपको वो manually करना पड़ेगा, तो आप वेसे भी कर सकते हो, अगर कुछ correction चाहिए, आप manually कर सकते हो, तो फिलाल यही एसी चार jobs है, जहांपे आप घर बैठे-बैठे, सिर्फ online typing का काम करके पैसे कमा सकते हो, I hope आपको इस वीडियो से इन सारी jobs के बारे में कुछ ना कुछ जानकरी, ज आते रहता हूँ, अगर आपको कोई interesting topic चाहिए, नीचे comment section पर जरूर बताएगा, मैं उसके उपर जरूर एक वीडियो बनाऊँगा, मिलता हूँ अगली वीडियो में, एक और interesting topic के सार्थ, फिलाल के लिए वीडियो में इतना ही, देखने के लिए, बहुत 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 श